हेलो एव्रीवन, वेलकम बैक तू हॉम्वर्क कॉर्णर आजम करेंगे इवियर्स वर्कशिट, क्लास टू से और टॉपिक होगा हमारा आर फूड काफी सारी बुक में जो कंटेंट है वो अलग-अलग दिया हुआ है कुछ बुक में वेजटेरियन, नॉन वेजटेरियन, सौर्स और प्लांट ये टॉपिक दिया हुआ है जबकि कुछ बुक में काइंड ओफूर को एक अलग-अलग हिस्ते में बाटा हुआ है सो हम इस वरक्शिट में करेंगे काइंड ओफ फूर्स के बारे में पढ़ेंगे एनर्जी गिविंग फूर, बॉडी बिल्डिंग फूर, प्रोटेक्टिव फूर, बैलेंस डाइट और साथ में हम सीखेंगे सौर्स और प्लांट Need, फूर की need हमें क्यों होती है It help us to grow, जो फूर है वो हमारी मदद करता है ग्रो करने में, it gives us energy to work and play काम करने के लिए और खें़ने के लिए हमें energy देता है It help us to keep us healthy, यह हमें स्वास्त रखता है and to fight from disease और बिमारियों से लड़ने में मदद करता है काइंट्स ओफूड में हमारी तींतर टाइप के फूड है एनर्जी गीविंग फूड, बॉडी बिल्डिंग फूड and प्रोटेक्टिव फूड अब एक एक करके हम इनके बारे में डिसकस करेंगे सबसे पहले एनर्जी गीविंग फूड एनर्जी गीविंग फूड हमें एनर्जी देते हैं ताकि हम वर्क अच्छे से कर सके एनर्जी गीविंग फूड में राइस, सुगर, पटेटो, बटर, बीन्स, ओयल ये सब आते हैं नेक्स्ट हमारा बोडी बिल्डिंग फूड बोडी बिल्डिंग फूड हमारी growth में help करता है ये हमारी muscles को strong बनाता है pulses, cheese, egg, milk, fish, meat ये सब हमारे बोडी बिल्डिंग फूड है इसके बाद आते हैं हमारे protective food जो कि हमें protect करते हैं disease के against fight करते हैं हमारी vegetable और fruits हमारे protective food होते हैं जैसे banana, pumpkin, green vegetable ये सब हमें vitamin और minerals देते हैं इसके अलावा salt भी हमारे brain की help करता है अच्छे से work करने में ये थे हमारे energy giving food, body building food और protective food अब है हमारा source of food यानि के food हमें कहां कहां से मिलता है so food हमें मिलता है दो तरीके से food from plant and food from animal food from plant में fruit, vegetable, grains, cereal ये सब हमें मिलते हैं plant से food from animal में meat, milk, egg, etc. ये सब हमें मिलते हैं animal से balanced diet balanced diet हम किसे कहेंगे a diet which contain all nutrient in right amount is called balanced diet एक ऐसी diet जिसमें सारे ही nutrient है right amount में जो हमें full nutrition दे उसे हम कहेंगे balanced diet चलिए अब हम कुछ questions करते हैं first है हमारा match the following हमें match करना है इन सब को पहला है हमारा इधर cheese, water, fruit and vegetable, rice and wheat इधर protective food, energy giving food, digestion of food, body building food so चलिए one by one करके हम match करते हैं first है हमारा cheese अब जो cheese है हमारा वो कौन से food में आएगा बच्चो cheese है हमारा body building food क्या है हमारा body building food तो cheese को हम मिला देंगे body building food से ओके बच्चो मैं यहाँ पर नाम लिख देती हूँ यह this is one ओके water, water किस में काम आएगा हमारा digestion of food हमारे खाने को digest करता है fruits and vegetables है हमारे protective food क्योंकि हमें vitamin और minerals देते हैं rice and wheat है हमारे energy giving food इन से हमें energy मिलती है और energy जो हमें मिलते हैं उससे हम easily work कर पाते है next है write to two example of each food from plant हमें बताना है कि वो कौन से food है जो हमें plant से मिलते हैं so fruits है हमें fruits and vegetables जो हैं हमें मिलती है plants से दोदो example लिखने हैं आपे food from animal milk एग protective food कौन कौन से हमारे protective food भी हमारे सेम हो सकते है fruit sorry fruits and vegetables energy giving food कौन कौन से होंगे हमारे rice and wheat body building food हमारे कौन से होंगे fish and meat fish and meat जो है body building food है यहां पे हमारा egg भी आता है हमारे डाले pulses भी जो हमारी वो body building food है जो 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 हमें work और जो खेलने के लिए energy देता है तो यह है हमारा true यह है हमारा true rice and wheat are body building food यह हमारा false because rice and wheat are the energy giving food यह हमें energy देते हैं work करने के लिए meat and fish are body building food right meat and fish जो है वो body building food है salt help our brain to work properly so यह भी हमारा true क्योंकि जो नमक है वो हमारे brain की help करता है ताकि वो अच्छे से काम करे mcq multiple choice question one of these food provides us energy so कौन सा जो है food हमें energy देता है so वो है हमारा butter क्या है वो हमारा butter one of these is a protective food इनमें इस एक protective food है so वो होगा हमारा fruit वो होगा हमारा fruit cheese and butter provide us cheese और जो butter है वो हमें क्या देता है energy, protection या growth तो cheese और जो butter है वो हमें देते है energy क्या देते हैं हमें energy देते है यह हमारा fifth और last question fill in the blanks using given option in the box यहाँ पे जो कुछ options दे हैं black color से इनकी फसायता से हमें ये fill in the blanks fill करने है green vegetables are blank food green vegetables are कैसे food है green vegetables तो यहाँ हम fill करेंगे protective food second है we get cereal and pulses from plant अब blank diet contain all kind of nutrient in proper amount तो यह आजाएगा हमारा बेलेंस्ट फूट गीव आस एनरजी टो वर्क अड प्लेएग में सिर्फ इतना ही आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट शेशन में जरूर बताईए और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें थैंक्स वर वाचिंग झाले हमारे हम